दोस्तों इस बात में तो कोई दोराई नहीं कि साल 2017 में ZTV पर प्रिसारित हुआ शोग कुंटली भाक्या अपनी शिरवात से ही TRP में काफी अच्छी पुजीशन का IMK हुए है जिसके इस काम्याभी का सार अश्रे जाता है इससे शोगी कहानी और किरदारों को जिन में से एक करण लूथरा की मा राखी लूथरा का जो शोओ में एक मा और सास की भूमिका को काफी खुबसूरती से निभा रही है यही वज़ा है कि इस शोओ में करदार को पर उतारने वाली आदाकारा अपने इस करदार से बहत पॉपलर है लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं शोओ में राखी लूथरा की भूमिका निभाने वाली आदाकारा अपनी असल जिंदगी में इस शोओ से इतनी जादा अलग नज़र आती हैं कि शायद ही आप इन्हें पहली नज़र में देख कर पैचान पाएंगे तो अगर आप भी शोओ में रिशब और करण लूथरा की मा बनी अभिनेत्री के बारे में जान अचाते हैं तो बस बने रहें वीडियो के एंट तक साथ इस दमदार अदाकारा के लिए वीडियो को लाइक करना न ना भूलें सीरियल कुंडली भागी में प्रीता की सास राखी लूथरा का करदार न भारे वाली अभिनेत्री का असली नाम है अनीशा हिंदूजा जिनका जन्म महराष्ट्र में हुआ जिसके चलते इन्होंने अपनी पूरी पढ़ाई यही से की वही अगर बात करें इनकी अभने करयर की तो इन्होंने साल 2009 में आए फिल्म फ्रूट एण नट से अपने आक्टिंग करयर की शिरवात की जिसमें इन्होंने अपने शांदार अभने प्रदेशन से लाकों करोडों दर्शकों से सराना हासिल की इनके इसे शांदार करदार को देख कर और निर्माताओं ने अपनी फिल्मों में और सीरिल्स में काम करने का मौका दिया जिसने संतोशी मा और फ्रूट्स एन नट जैसी कई सूपरेट फिल्मों के साथ साथ इश्कबाज और कुंडली भागय जैसे कई सूपरेट सीरिल्स शामिल है साथ इनोंने आज भी अपने अक्टिंग करियर को बरकरा रखा है जो कुंडली भागय में फ्रीदा की साथ राखी लूथरा का करदार निभा रही है लेकिन दोस्तों अगर बात करें शो में रिशब और करण लूथरा की माराखी लूथरा की भूमिका को परदे पर पेश करने वाली अदाकारा अनीशा हिंदूजा अपनी असल जिंदगी में कैसी नज़र आती है तो बता दें यूँ तो आप इने प्रोफेशनल लाइफ में सूट, साड़ी और हैवी हैवी जूलरी कैरी करते देखते हैं जो अपने इनी कपड़ों और एकसेसिरीज में टिपिकल इंडियन मदो के रूप में नज़र आती हैं साथ ही इनके हैरस्टाइल से लेकर मेक अप तक सब कुछ ट्रेंडी होता है जिसके शलते ही असल जिंदगी में काफी ज़ादा गौजिस नज़र आती हैं जिने असल जिंदगी में रेक लोग काफी हैरान रह जाते हैं तो दोस्तों अब इनेतरी अनीशा इंदुजा के बारे में आपकी क्या राय है और आपको इनके दोनों लुक में से कौन सा लुक जारा पसंद है आप हमें एक कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके ज़रूर बताएं साथ ही टीवी जगत से जुड़ी ऐसी मज़ेदार खब करना ना भूले